इस वीडियो में हम आज आपको बताएंगे कि अगर आपका कंप्यूटर में या फिर आपका laptop में जो साइड में नंबर बटन होता है, जिसे नंबर कीपैड कहते हैं, अक्सर वो आप एक्सटर्नल कीबोर्ड या फिर laptop में देखिएगा तो ऊपर में कीबोर्ड होता है लगा हुआ, लेकिन उसके साइड में राइट साइड में देखिएगा तो बहुत सारे laptop में नंबर कीपैड बटन होते हैं और उसे हम प्रेस कर रहे हैं उसके बावजूद भी वो काम नहीं कर रहा है, तो हम उसे कंप्यूटर में जो सेटिंग होते हैं उसे हम कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं। दरअसल ये काम ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उस सेटिंग से कई बार ऐसा होता है कि डीएक्टिवेट हो जाता है, तो उसे एक्टिवेट करने के लिए हमें कुछ स्टेप फॉलो करने पड़ते हैं। उस स्टेप को अगर हम एक्टिवेट कर दें तो फिर वो हमारा जो कंप्यूटर में की, नंबर कीपैड बटन है वो काम करने लगेंगे। और ऐसा ये विंडो 10 या फिर विंडो 7 के साथ हो सकता है या फिर लेटेस्ट वर्जन जो विंडो 11 है उसके साथ भी हो सकता है। जो आपको तरीका बताने वाले हैं वो सभी में आपके लिए यूजफुल रहेगा। विंडो 7 के लिए भी बताएंगे और विंडो 10 और विंडो 11 के लिए भी आपको बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और कैसे हम स्टेप को फॉलो करके कुछ ही स्टेप में हम अब एक्टिवेट कर लेंगे।
नंबर कीपैड एक्टिवेट करने के लिए सबसे पहला तो हमें ये चेक कर लेना पड़ेगा कि हमारा कीपैड काम कर रहा है या नहीं कर रहा। उसके लिए हम यहाँ पर से साइड में गए और यहाँ पे नोटपैड ओपन कर लेते हैं। और नोटपैड ओपन करने के बाद इसका हम साइज़ थोड़ा बड़ा कर लेंगे और इसमें हम देखिएगा कि जब हम नंबर यहाँ पर से आप आपके स्क्रीन पर शो भी कर रहा होगा, जब हम नंबर टाइप कर रहे हैं तो यहाँ पर कुछ हो नहीं रहा, मतलब आप देख सकते हैं कि कर्सर जैसे है उसी तरह है। लेकिन इसी पे अगर हम कुछ टेक्स्ट टाइप कर रहे हैं, जैसे कुछ भी हम यहाँ पर से टाइप कर रहे हैं वो हो रहा है, बट राइट साइड में जो नंबर है वो मतलब टाइप नहीं हो रहा और उसके जगह पर कुछ अलग अलग तरह का एक्टिविटीज हो जा रहा है, जैसे सेलेक्ट हो गया, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर कि जो नंबर जो लाइट होता है नंबर का वो भी ऑन है और ऑफ कर रहे हैं, उसके बावजूद भी ये काम नहीं कर रहा है, ठीक है। तो जब ये नहीं कर रहा है काम तो इसे हमें किस तरह से एक्टिवेट करके काम कराना है, इसके लिए सबसे आसान तरीका यह है कि सबसे पहले आप नीचे में स्टार्ट पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक स्टार्ट बटन रहेगा, आपको स्टार्ट पे क्लिक कर लेना है। और अगर ये, हाँ एक बात बता देते हैं, ये विंडो 10 या विंडो 11 है तभी ये फीचर्स काम करेगा। इसके बाद ये पहला स्टेप है, दूसरा मैं आपको बताएंगे कि विंडो 7 रहेगा तो आप कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो ये पहले स्टेप में हम यहाँ पर से स्टार्ट पे क्लिक किए और यहाँ पे सेटिंग का दिया हुआ तो सेटिंग पे क्लिक कर लीजिए। जब आप सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो आपका इंटरफेस कुछ ऐसा दिखेगा और इसी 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 में एक ऑप्शन लिखा रहेगा, बहुत सारा ऑप्शन होता है, इसमें एक ऑप्शन रहता है ईजी ऑफ एक्सेस का, ठीक है। जब हम इजी ऑफ एक्सेस वाला बटन पे क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद हम इधर स्क्रॉल करेंगे तो इसमें राइट साइड में देखिएगा बहुत सारे अलग अलग प्रकार के ऑप्शन है। तो देखिए होता क्या है ना कि बहुत सारे लोग ये खोजने लगते हैं कि हमें कीबोर्ड में प्रॉब्लम है तो हमें कीबोर्ड वाला ही ऑप्शन ढूंढना पड़ेगा, ठीक है। दरअसल ऐसा सोचना बिल्कुल सही है, लेकिन हकीकत में यहाँ पर आके वो बात सही नहीं होता, ठीक है। अगर आप देख सकते हैं यहाँ पे राइट साइड में, सॉरी लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पर से स्क्रीन के लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पे कीबोर्ड नाम का ऑप्शन दिया हुआ, एक माउस नाम का ऑप्शन दिया हुआ। अगर आप कीबोर्ड वाला पे क्लिक कीजिएगा तो आपको ऐसा कुछ ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा जिससे आप अपना कीपैड मतलब जो नंबर कीपैड बटन है उसे आप एक्टिवेट कर सकते हैं। लेकिन ये माउस वाला ऑप्शन में देखने को जरूर मिलता है। जब हम यहाँ पे माउस वाला ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो राइट साइड यहाँ पर से बहुत सारे अलग अलग तरह का ऑप्शन आने लगेगा माउस से रिलेटेड कई तरह के, ठीक है। इसी में एक फंक्शन होता है और इसी को यहाँ पर से पढ़ सकते हैं, जैसा लिखा हुआ है turn on mouse key to use the numerical keypad, यानी कि जो साइड में जो बटन होता है ना उसे न्यूमेरिकल कीपैड कहा जाता है, ठीक है। ये अभी ऑन है, अगर हम इसे ऑफ कर दें तब यहाँ पर से देख सकते हैं ऑफ कर दिए तो बाकी नीचे में जितने भी ऑप्शन थे सभी हट गए, और फिर से ऑन कर रहे हैं तो सभी देखिएगा बाकी सभी ऑप्शन आ गए। तो हमें इसे क्या करना होगा, ऑफ कर देना होगा, ठीक है। जब हम ऑफ करते हैं और यहाँ पर से इसे हम कट कर लेंगे या फिर मिनिमाइज कर लेंगे, ठीक है। अब हम यहाँ पे आ गए नोटपैड में, अब हम कुछ नंबर टाइप कर रहे हैं तो नंबर टाइप हो रहा है, जबकि पहले नंबर ये टाइप नहीं हो रहा था। आप अब देख सकते हैं कि नंबर हम टाइप कर रहे हैं और वो टाइप भी हो रहा है। जैसे हम यहाँ पर से लिखते हैं पंद्रह पंद्रह, ठीक है, डबल सिक्स डबल नाइन, ठीक है, इस तरह से कुछ भी हम टाइप कर रहे हैं तो वो टाइप हो रहा है, जबकि पहले टाइप नहीं होता था। ये तो बात हो गया कि विंडोज़ 11 या फिर विंडो 10 में रहेगा ये फीचर्स, तब आपको करना है। अगर आपके पास विंडोज़ 7 है तब आप ये कैसे करेंगे, तो देखिए उसके लिए आपको बता दें विंडोज़ 7 में स्टार्ट में यहाँ पर से सेटिंग नाम का बटन तो होता नहीं है, लेकिन विंडोज़ 7 में कंट्रोल पैनल जरूर होता है, ठीक है। तो आप पहले आप यहाँ पर से सर्च जरूर रहेगा, आप कंट्रोल पैनल राइट साइड से आप ओपन कर लें, ठीक है। तो जब हम कंट्रोल पैनल ओपन कर लेते हैं तो कंट्रोल पैनल ओपन होने के बाद आपका फीचर्स कुछ इस तरह का दिखता है। कई बार अगर ऐसा ना दिखेगा तो आपको यहाँ पर से व्यू बाय पे जाना है, यहाँ पर से लार्ज आइकन्स के मतलब कैटेगरी वाइज रहेगा, तो यहाँ पर से व्यू बाय पे जाके आप लार्ज आइकन्स पे क्लिक कर लीजिएगा तो आपको इस तरह का आइकन्स आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। मतलब ये है कि विंडोज 7 में आपको करना है तो आपको कंट्रोल पैनल में आना पड़ेगा, ठीक है। जब आप कंट्रोल पैनल में आएंगे तो इसमें बहुत सारे इसमें भी ऑप्शन होते हैं और इसमें एक ऑप्शन लिखा हुआ रहता है ईजी ऑफ एक्सेस सेंटर, ठीक है। याद रखिएगा इसमें क्या लिखा हुआ रहेगा, ईजी ऑफ एक्सेस सेंटर लिखा हुआ रहेगा, ठीक है। इसमें ये नहीं लिखा हुआ रहेगा कि आपको ईजी ऑफ एक्सेस, इसमें पूरा लिखा हुआ रहेगा, ये सेंटर वाला वर्ड याद रखिएगा, ईजी ऑफ एक्सेस सेंटर लिखा हुआ रहेगा, ठीक है। तो आपको इसे एक्टिवेट करने के लिए आपको क्या करना होगा, ईजी ऑफ एक्सेस वाला सेंटर वाला ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो उसका इंटरफेस कुछ इस तरह का रहेगा। आपको नीचे में आप देख सकते हैं कि बहुत सारे अलग-अलग तरह का ऑप्शन दिया हुआ, इसमें आप माउस से रिलेटेड भी देख सकते हैं, कीबोर्ड से रिलेटेड भी देख सकते हैं, ठीक है। तो आपको ये, ये बात को याद रखना है कि आपको याद क-, किस चीज़ के आपके, अ, मतलब कौन से काम के लिए आया है, तो नंबर कीपैड ऑन करने आए। तो यहाँ पर से बहुत सारा का दिमाग में ये रहता है कि हमें कीबोर्ड वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। आपको किस पे क्लिक करना है तो यहाँ पर से ऑप्शन लिखा हुआ रहता है make the mouse easy to use, ठीक है। इस पर जब हम क्लिक करेंगे तो जैसे ही इस पर हम क्लिक करेंगे तो एक अलग सा इंटरफेस आएगा और उसका अलग-अलग डिस्प्ले आपको इस तरह का दिखेगा, ठीक है।
आप यहाँ पर से देख सकते हैं कि या इसमें भी यही वर्ड लिखा हुआ है कि control the mouse with the keyboard, मतलब आप अपना माउस को कीबोर्ड से कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए क्या यूज़ करना पड़ेगा, तो use the numerical keypad to move the mouse around the screen. मतलब आप अपने स्क्रीन पे माउस के जो कर्सर होते हैं, इसे पॉइंटर कहा जाता है, जो तीर टाइप का होता है उसको पॉइंटर कहते हैं, और उसे स्क्रीन पे मूव करने के लिए हमें इस पर इसको ऑन रखना पड़ता है, ठीक है। लेकिन अगर हम ऑन रखेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हम साइड में नोटपैड ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर देख सकते हैं कि ऑन आपको दिख रहा होगा, ठीक है। जब ऑन है और हम यहाँ पर से जब हम टाइप कर रहे हैं नंबर, तो कुछ नंबर टाइप ही नहीं हो रहा है, ठीक है। लेकिन अगर हम इसी को यहाँ पर से ऑफ कर दें, यहाँ पर से टिक करके ऑफ कर दें और नीचे में अप्लाई या फिर ओके बटन पे जाके हम क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो ये काम करने के बाद, ठीक है, जब हम ये काम कर लेंगे उसके बाद हम जाके अगर हम नंबर यहाँ पर से कुछ भी टाइप करेंगे तो आप देख सकते हैं कि नंबर टाइप कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि आप ईजिली आप अपने कंप्यूटर में या फिर आप अपने laptop में, चाहे वो विंडो सेवन हो या फिर विंडो टेन हो या फिर विंडो इलेवन हो, सभी में ये ऑप्शन एक्टिवेट कर सकते हैं या फिर डीएक्टिवेट कर सकते हैं। अगर किसी को नंबर कीपैड यूज होने, यूज कर रहा है बहुत ज़्यादा, अगर आपको उसका यूज नहीं करवाना है तो आप इसे उस ऑप्शन को आके एक्टिवेट टिक कर दीजिए। अगर आपको टिक हटा दीजिएगा तो फिर ये ऑप्शन काम करना बंद कर देगा, ठीक है। आई होप कि आपको इस नंबर कीपैड को ऑन करना ऑफ करना ये समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।